पर रेड अलर्ट जारी किया गया है। सेना, एन डी आर एफ समेत कई एजेंसियां मुस्तैद है। महातूफान को लेकर, बिपरजॉय को लेकर अपडेट्स आपके साथ आप तक पहुंचा रहे हैं। रात नौ से दस बजे के बीच बिपरजॉय गुजरात में टकराएगा। चौरानवे हजार लोगों को शिफ्ट किया गया है। साथ ही साथ Rajasthan में भी चक्रवाती तूफान पर रेड अलर्ट जारी किया गया है। एन डी आर एफ समेत कई एजेंसियां मुस्तैद हैं। जखो तट के बहुत पास तूफान पहुंच चुका है। वहीं बिपरजॉय से जुड़ी आपको बड़ी खबर बता रहे हैं। तूफान पर मौसम विभाग ने जानकारी दी है। तूफान का आकार करीब सात सौ किलोमीटर बताया जा रहा है। कच्छ की खाड़ी के पास ज्यादा असर देखने को मिलेगा। तूफान की रफ्तार करीब एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा की बताई जा रही है। उत्तर पूर्व की ओर बढ़ने की संभावना भी जताई जा रही है। कच्छ सौराष्ट्र की ओर बढ़ सकता है बिपरजॉय। थोड़ी देर में लैंडफॉल की आशंका भी जताई जा रही है। बिपरजॉय से जुड़ा बड़ा update आपको दे रहे हैं। तूफान पर मौसम विभाग ने जानकारी दी है। तूफान का आकार सात सौ किलोमीटर का बताया जा रहा है।